नमस्कार and welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, हाल में ही आप लोगों ने सुना होगा कि India ने एक काफ़ी बड़ा स्टेप लिया है। दरअसल हुआ क्या है कि आप लोग को पता होगा कि India जो है वो rice का इस समय दुनिया में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, यानी कि दुनिया भर में जितना rice का export होता है ना, उसमें सबसे ज़्यादा जो export करता है वो है India, जो कि अकेले चालीस परसेंट वैल्यू के हिसाब से। यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूं, ये बात हो रही है वैल्यू के हिसाब से, यानी कि केजी वेजी के हिसाब से नहीं बात हो रही है, क्वांटिटी के हिसाब से बात नहीं हो रही है। जो वैल्यू अगर आप लोग देखो ना तो उसके हिसाब से चालीस परसेंट जो rice होता है वो अकेला India export करता है। और इसने ये डिसीज़न लिया है हाल में कि जो rice का export है वो कम्प्लीटली बैन कर दिया जाएगा। India ने कम्प्लीटली बीस जुलाई दो हज़ार तेईस को rice का जो export है उसको बंद कर दिया है। और जिसके बाद अगर आप लोग देखो ना तो एक तरीके का पैनिक दिख रहा है वर्ल्ड में। खुद India के जो एनआरआईज बाहर रहते हैं, जैसे कि यूएसए हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूके हो गया, कनाडा हो गया, यहाँ से अलग-अलग न्यूज़ आ रही है, अलग-अलग तरीके की वीडियोज़ आ रही है, जिसमें दिख रहा है कि ये जो एनआरआईज है ना, ये इसके लिए मारा मारी आप लोग कह सकते हो। मारा मारी लिटरली मीन्स में नहीं, मतलब कहने का मतलब है कि इस, इसके लिए आप लोग कह सकते हो कि रश कर चुके हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जितना ज़्यादा जो पैकेट है rice के वो खरीद सके। काफ़ी लंबी लंबी स्टोर्स के बाहर जो लाइन्स है वो लगने लग, लगी है इन लोगों की। और सुनने में ये आ रहा है कि परेशान होके जो भी स्टोर के ओनर है उनने अब ये रूल बना दिया है, इस तरीके की वो लोग रूल बनाने लगे हैं कि सिर्फ एक फैमिली एक पर्सन सिर्फ एक बैग ही खरीद सकता है। तो ये इस तरीके की सिचुएशन जो है वो डेवलप हो चुकी है। और बाकी भी अगर आप लोग देखोगे ना, सेनेगल हो गया, थाईलैंड हो गया, इस तरीके की बाकी भी जो कंट्रीज़ हैं इनके अंदर भी थोड़ा बहुत जो पैनिक है वो देखने को मिल रहा है। यहाँ तक कि मैं आप लोग को बता दूँ जो imf है वो भी काफ़ी ज़्यादा पैनिक हो चुका है। imf ने भी हाल में ही रिक्वेस्ट किया है India को कि आप ये जो बैन है वो इसको वापस करो, और इस तरीके के बाकी बातें जो हैं वो की गई है, जिसके बारे में आगे हम लोग डिस्कस करेंगे पूरा। बहुत कुछ आप लोग को जानने को समझने को मिलेगा इस वीडियो में, बस आपको एंड तक बने रहना है और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। सबसे पहले तो आप लोग को पता होगा कि अभी हाल में जो grain डील थी, Russia Ukraine यूएन और टर्की ने मिलकर आपस में डील की थी, जिसके बारे में मैंने एक वीडियो में बताया भी था, इसको Russia ने कैंसिल कर दिया है। आप लोग कह सकते हो कि अपने आप को पुल आउट कर लिया इसमें से। अगर आप लोग इस स्टोरी के बारे में, इस पूरी चीज़ के बारे में नहीं पता तो ये वाली वीडियो अगर आप लोग जाके मेरी देखोगे तो इसमें पूरा आप लोग को क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाएगा कि आखिर हुआ क्या है। जिसके बाद से जो ये डील थी इसके पुल आउट करने के बाद से आप लोग कह सकते हो कि एक तरीके का पैनिक दिखा था वर्ल्ड में food security को लेके। ऐसा बताया जा रहा था जो भी पुअर कंट्रीज़ है उनके अंदर food crisis हो सकता है। पूरे वर्ल्ड में आप लोग कह सकते हो कि बहुत सी कंट्रीज़ में food crisis हो सकता है, इस डिसीजन के बाद से ऐसा कहा जा रहा था। क्राइसिस तो चलो बात की बात है, कहा यह जा रहा था कि जो इन्फ्लेशन है इसकी वजह से, खासकर से जो फूड सेक्टर है उसके जो प्रोडक्ट्स है उसमें इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है, चीज़ें जो है वो महंगी होने वाली है, की वजह से जो पुअर्स है हर कंट्री के उनको दिक्कत आने वाली है अपनी जो आप लोग कह सकते हो पेट भरने में। अब Ukraine हालांकि उतना बड़ा rice का एक्सपोर्टर नहीं है, लेकिन उसके बाद भी जैसे कि मैंने बताया कि जो ये grain डील से बाहर निकलने का मतलब था कि पूरा जो फूड सेक्टर है उसी में इन्फ्लेशन देखने को मिलता है। और होता क्या है ना कि बहुत सी कंट्री में मिक्स करके वो किया जाता है कि एक टाइम वीट खाया, यानी कि गेहूं के रोटी वगैरह जो भी बनती है अलग अलग चीज़ वो खाई, दूसरे टाइम पे rice खाया। तो बहुत सी कंट्रीज़ ऐसी हैं जो वहाँ पर आप लोग कह सकते हो कि मिक्स करके ये किया जाता है। rice भी एक बहुत बड़ा फूड आइटम्स है जो कंज्यूम किया जाता है उन कंट्रीज़ में। India भी इन कंट्रीज़ में से एक है। उसके अलावा भी अगर आप लोग देखोगे तो अफ्रीका की कंट्रीज़ हैं, बाकी साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज़, साउथ एशिया की कंट्रीज़ जो हैं, यहाँ पर rice जो होता है वो ज़्यादा कंज्यूम किया जाता है। चाइना में भी काफ़ी कंज्यूम किया जाता है। तो वीट के प्राइस में यहाँ से बढ़ोतरी होगी ही, क्योंकि ये जो पुल आउट है वो कर लिया है Russia ने grain डील से। और दूसरा rice की भी कमी ना हो जाए, rice में भी ये चीज़ ना देखने को मिले, इसीलिए India ने ये जो बैन है ये लगाया है, आप लोग कह सकते हो। दूसरा अगर आप लोग देखोगे ना तो इस बैन का जो कारण है वो है कि इस समय जो प्रोडक्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ है क्लाइमेट के चलते। दरअसल हुआ क्या है कि आप लोग को पता होगा कि जो वेस्टर्न India है, जैसे कि पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल हो गया, यहाँ पर थोड़ा बहुत फ्लड देखने को मिला है, जिसके चलते जो प्रोडक्शन है rice का वो हिट हुआ है। इसके अलावा हम लोग जानते हैं कि ये जो साल है ये elnino ईयर है। elnino ईयर में होता क्या है कि ये जो एशिया होता है इसमें काफ़ी ज़्यादा मौसम जो होता है वो ड्राई देखने को मिलता है। ड्राई मौसम में आप लोग को पता होगा कि rice जो होता है वो उतना प्रोड्यूस नहीं हो पाता है, तो इसकी वजह से भी एक खतरा है India की जो इस समय rice का, इस साल का जो rice प्रोडक्शन है उसको ना हो सकता है आप लोग यहाँ पर कहो कि अभी हम लोग कह रहे थे कि फ्लड आया इस वजह से rice हिट कर गया है, दूसरा कह रहे हैं कि elnino की वजह से ड्राई मौसम जो है वो देखने को मिलेगा, इसकी वजह से rice का प्रोडक्शन जो है वो हिट किया है। तो ये आखिर हो क्या रहा है, जब ड्राई होता है तो फ्लडिंग क्यों हुई elnino वाले साल में पंजाब में? आ, ये जो कॉन्ट्रास्ट है दोनों ही सिचुएशन में नेगेटिव सिचुएशन जो है वो कैसे हो गई? तो यहाँ मैं आप लोग को बता दूं, देखो ये जो चीज़ है ना ये बहुत ही ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल है। ओवर टाइम जो हम लोग ने आप लोग कह सकते हो अर्थ को नुकसान पहुंचाया है, जो भी एमिशन किया है, इसकी वजह से हुआ क्या है कि क्लाइमेट बहुत ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल हो गया है। इसीलिए जो एक्सपेक्ट किया जाता था कि elnino की वजह से ड्रॉट देखने को मिलेगा वो अब उतना ज़्यादा नहीं हो रहा, एक पूरा अनएक्सपेक्टेड चीज़ जो है वो हो रही है। elnino साल में इतनी ज़्यादा बारिश हुई पंजाब हरियाणा में कि यहाँ पर फ्लडिंग हो गई, और चाइना हो गया या फिर बाकी भी India के जो पार्ट्स हैं इसमें ड्राई मौसम होने की बात की जा रही है। इसीलिए अब होता क्या है कि पहले जो वर्ड है वो इस्तेमाल किया जाता था ग्लोबल वार्मिंग जैसे, लेकिन ओवर टाइम जो साइंटिस्ट है, जो भी एक्सपर्ट्स है, उनको ये समझ में आया कि जो एमिशन हम लोग कर रहे हैं इसकी वजह से ऐसा नहीं है कि हर जगह वार्म मौसम ही देखने को मिलेगा। इसीलिए ग्लोबल वार्मिंग की जगह अब जो नया टर्म ज़्यादा यूज़ किया जाता है वो यूज़ किया जाता है क्लाइमेट चेंज।
तो कहने का मतलब है कि जो मौसम है, जो क्लाइमेट है, वो बहुत ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल हो गया है। और इस टॉपिक पे अगर हम लोग दोबारा आ जाएँ तो इस कहने का मतलब यह है कि इसके वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से rice का जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा हिट किया है। उसके अलावा इस साल की शुरुआत से अगर आप लोग देखोगे ना तो rice का जो प्राइस है वो भी धीरे धीरे काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। अराउंड पंद्रह परसेंट ये शुरुआत के तीन महीने में जो प्राइस का rice था, rice के वो हो चुका था। तो इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए India ने आप लोग कह सकते हो कि ये जो बैन है वो लगाया है ताकि जो प्राइस है उसको स्टेबलाइज किया जा सके। साथ ही साथ आप लोग कह सकते हो कि ये जो food security का इशू है, कल को दिक्कत ना हो जाए, कल को rice की कमी ना हो जाए, इसको देखते हुए India ने ये जो डिसीजन है वो लिया है। जिसके बाद अगर आप लोग देखो तो एक तरीके का पैनिक दिख रहा है पूरे वर्ल्ड में, आप लोग कह सकते हो। जहाँ जहाँ rice का प्रोडक्ट कंज्यूमशन ज़्यादा है वहाँ पर ये पैनिक ज़्यादा दिख रहा है। आप लोग को बता दूँ कि India के इस बैन करने से पहले ही अगर आप लोग देखो तो rice का जो प्राइस था वो ग्यारह साल का जो रिकॉर्ड था वो तोड़ चुका था। ग्यारह साल में सबसे ज़्यादा हाई प्राइस जो था वो रिकॉर्ड ये तोड़ चुका था। और जिसका कारण था कि जहाँ जहाँ इसका प्रोडक्शन होता है, जैसे कि चाइना हो गया, India की कंट्रीज हो गई, इन सब की पे आप लोग कह सकते हो elnino ईयर की वजह से या फिर क्लाइमेट चेंज की वजह से काफ़ी ज़्यादा यहाँ का जो प्रोडक्शन है वो हिट किया है। और हुआ क्या कि वीट का जो आप लोग कह सकते हो सप्लाई है वो बंद हो गया इस grain डील से पुल आउट करने के बाद Russia के, और rice का सप्लाई जो है वो बंद हो गया India से। rice में आप लोग को बता दूं कि सौ से ज़्यादा कंट्रीज़ में India सप्लाई करता था और चालीस परसेंट से ज़्यादा अकेले India सप्लाई करता था वो वैल्यू के हिसाब से। तो आप लोग कह सकते हो कि rice India से बंद हो जाना और ये कि वीट इस यहाँ से बंद हो जाना, इसके बाद से जो पूरे वर्ल्ड है इसमें फिर से आप लोग कह सकते हो कि food crisis जो है, food security को लेके जो खतरा है वो एक बार फिर से उसकी बात की जाने लगी है। बाकी कंट्रीज़ भी हो गई जैसे कि सेनेगल, इसने भी क्या किया है कि अब जो इसके इंपोर्टर थे उनके अगेंस्ट में रूल निकाला है कि आप इतना से ज़्यादा स्टोर करके नहीं रख सकते rice. साथ ही साथ एक दो कंट्रीज़ और ऐसे देखने को मिली है जिनने इस चीज़ को देखते हुए एक तरीके से आप लोग कह सकते हो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने डिसीजन जो है वो लिए हैं। जैसे कि वहाँ से भी export ban बैन कर दिया गया है, export ban नहीं किया गया है तो जो कस्टम ड्यूटीज़ हैं वो सब बढ़ा दी गई हैं। और पूरी तरीके से आप लोग कह सकते हो कि एक तरीके का सप्लाई शॉक लगा है, जिसके वजह से वर्ल्ड में जो rice का प्राइस है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा है और आगे भी बढ़ने के आसार बताए जा रहे हैं। वहीं अगर आप लोग India में देखोगे ना तो India में जैसा कि हम लोग ने देखा कि इंडियन गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया rice के export पे, जिसके चलते हुआ क्या कि सप्लाई बढ़ गई India में। सिर्फ India India की बात करें तो सप्लाई बढ़ गई, डिमांड India की में कम है। वर्ल्ड में export होता तो आप लोग कह सकते हो कि डिमांड जो है वो ज़्यादा है, लेकिन सिर्फ India ही में रह रहा है तो डिमांड कम हो गई, जिसके वजह से जो प्राइस है rice का वो बहुत ज़्यादा फॉल कर गया। अराउंड चार हज़ार से ज़्यादा पर टन का जो प्राइस है वो फॉल किया है इस गवर्नमेंट के इस डिसीजन की वजह से।
और आप लोग इस तरीके की न्यूज़ हो सकता है देख ही रहे होगे कि यूके, यूएसए, बाकी जो कंट्रीज़ हैं फॉरेन की, जहाँ पर India की पॉपुले इंडियंस की पॉपुलेशन ज़्यादा है, जहाँ पर rice कंजम्पशन करने वाले जो लोग हैं वो ज़्यादा है, वहाँ पर इस तरीके की जो वीडियोज़ है वो सामने आ रहा है। दरअसल बाहर जो स्टोर्स है उसके बाहर काफ़ी ज़्यादा लंबी लाइन लगी है rice के जो पैकेट्स है वो खरीदने के लिए। हालांकि उन लोगों के पास अभी rice की कोई कमी नहीं है, अभी तो India ने कुछ दिन पहले ये डिसीजन लिया है, लेकिन उसके बाद भी इस तरीके के जो पैनिक है वो देखने को मिल रहा है। थक हार के जो स्टोर ओनर्स हैं उनने rice का प्राइस आर्टिफिशियली खुद से बढ़ा दिया है, पाँच डॉलर दस डॉलर ज़्यादा प्राइस पे वो बेचने लगे हैं। लेकिन उसके बाद भी ये जो लोग हैं ये rice खरीदने के लिए लाइन लगा रहे हैं और ओनर्स ने अब तो ये डिसीजन लिया है कि हम लोग एक फैमिली को सिर्फ एक पैकेट या दो पैकेट सिर्फ इतना ही भेजेंगे। इस तरह के पोस्टर्स आप लोग को लगे हुए दिख जाएंगे स्टोर्स में यूएसए के या फिर बाकी कंट्रीज़ के बाहर। अब डिसीजन तो देखो India ने अपने अकॉर्डिंग लिया है कि हम लोग को दिक्कत हो सकती है इसलिए हम लोग rice ban कर देंगे, लेकिन इसके बाद काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी हो रहा है India का, जो कि होना थोड़ा बहुत देखो ठीक भी है। कहा यह जा रहा है कि जब India इस तरीके के डिसीजन लेगा तब वो कैसे कहलाएगा कि वो ग्लोबल साउथ का लीडर है। दरअसल ये जो कंट्रीज़ हैं आप लोग को पता होगा कि ये आ, इनको कहा जाता है ग्लोबल साउथ, ये वो कंट्रीज़ है जो उतनी खास डेवलप्ड कंट्रीज़ नहीं है। बहुत सी यहाँ पर पुअर कंट्रीज़ या फिर मिडिल इनकम कंट्रीज़ जो है वो आप लोग को मिलेंगी। India एक तरीके से पिच करता है अपने आप को इन कंट्रीज़ का लीडर, इन कंट्रीज़ की वॉइस आप लोग कह लो। India इस तरीके से अपने आप को पिच करता है। लेकिन इस डिसीजन के बाद ये कहा जा रहा है कि जब India ग्लोबल साउथ की कंट्रीज़ को ही फीड नहीं कर पा रहा है, इनको इनकी जो भूख है वही नहीं मिटा पा रहा है खाने की, तो किस तरीके से ये जो अपने आप को लीडर है वो कह पाएगा। अब ये थोड़ा बहुत तो हालांकि ठीक है, लेकिन एक तरीके से आप लोग देखो ना तो ये मजबूरी भी है India की। India के पास खुद सबसे ज़्यादा दुनिया की पॉपुलेशन है, उसको फीड करना है India को। लेकिन उसके बाद भी India जो है वो अक्सर जो भी होता है, जो भी रूल्स बनाता है, उसके बाहर जाके भी जब वो देखता है कि बहुत ज़्यादा मजबूरी है किसी कंट्री की, तो वो इस तरीके की चीज़ें सप्लाई करता है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि India ने सिर्फ rice ही नहीं, कुछ दिन पहले, कुछ महीने पहले आप लोग कह सकते हो कि जो वीट है उसको भी बैन कर रखा है, उसका export भी India ने मना कर रखा है, नहीं होगा। साथ ही साथ शुगर जो है वो भी India से export होना आप लोग कह सकते हो कि थोड़ा बहुत इस तरीके की जो रूल्स है वो निकाले गए थे कि हम लोग शुगर का कम्प्लीटली export जो है वो नहीं होने देंगे। लेकिन इसके बाद भी आप लोग कह सकते हो कि ये जो वीट है ना, ये India ने सप्लाई किया था इजिप्ट को। जब इजिप्ट ने रिक्वेस्ट की, इजिप्ट के पास ज़्यादा इस तरीके की प्रॉब्लम होने लगी, तो India ने कहा कि ठीक है, हम लोग सिंगल कंट्री के हिसाब से सिर्फ इजिप्ट के लिए ये रूल बनाते हैं कि ठीक है इजिप्ट को export कर सकते हैं और किसी कंट्री को ये export नहीं किया जा सकता है। तो India अपनी नीड के साथ साथ वर्ल्ड की जो नीड है वो भी अक्सर पूरी करता है। ऐसा नहीं है कि कम्प्लीटली जो आप लोग कह सकते हो कि हमें सिर्फ अपने से मतलब है उस तरीके के डिसीजन लेता है।
ये जो कंट्रीज़ आप लोग देख रहे हो यहाँ पर मेना कंट्रीज़ यानी कि मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज़ जो हैं वो, साथ ही साथ सब सहारा कंट्रीज़ जो हैं ये, इनको बताया जा रहा है कि ये सबसे ज़्यादा हिट करेंगी, सबसे ज़्यादा इनका नुकसान होगा India के इस डिसीज़न की वजह से। साथ ही साथ पांच और यहाँ पर कंट्रीज़ आप लोग को दिख रही होंगी जिसका बताया जा रहा है कि ये वो पांच कंट्रीज़ है जिसको सबसे ज़्यादा इसकी वजह से नुकसान होने वाला है। उसके बाद अगर आप लोग देखोगे ना तो यहाँ पर अब imf भी कूद चुका है। imf ने भी गवर्नमेंट्स को ये आप लोग कह सकते हो इस डिसीजन को क्रिटिसाइज़ किया है। उसने साथ ही साथ उसने ये भी रिक्वेस्ट किया है कि India को उसने जो ये डिसीजन लिया है इसको एक बार रिविजिट करना चाहिए। कहीं कहीं इसको ये कहा जा रहा है कि imf ने कम्प्लीटली धमकी ही दे दी है India को, लेकिन धमकी मैं नहीं कहूँगा। दरअसल imf ने ये कहा है कि जो रिपरकशन है वो गलत हो सकता है। दरअसल होता क्या है ना कि जब एक कंट्री इस तरह की किसी इस तरीके की प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसी अपनाती है, वो ये कहती है कि सिर्फ हमें अपने कंट्री से मतलब है, तो इसके बाद होता क्या है कि बाकी कंट्रीज़ भी इस तरीके की जो प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसी है वो अपनाती है, जिसके चलते होता क्या है कि वर्ल्ड की जो इकोनॉमी होती है ना वो बहुत ज़्यादा हिट करती है। 2008 में ऐसा देखा गया था जिसमें बताया जाता है कि इसी तरीके के जो फूड्स है उसके export पे बैन लगा दिया गया था, जिसके तर चलते हुआ क्या कि वर्ल्ड की जो जीडीपी है वो बहुत ज़्यादा परसेंटेज डाउन हो गई। इस तरीके की जो बातें हैं वो imf ने की है। साथ ही साथ हो सकता है आपके मन में ये सवाल भी आ रहा होगा कि imf का यहाँ पर क्या काम है, imf का food security से क्या लेना देना। ये तो वो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आप लोग कह सकते हो कि मॉनेटरी पॉलिसी को स्टेबलाइज करने के लिए लोन देती है, बैंक्स जो सेंट्रल बैंक्स होती है उनकी कंडीशन सुधारने के लिए लोन कर देती है। तो यहाँ पर imf का क्या काम है, इसमें मैं आप लोग को बता दूं कि दरअसल होता क्या है ना कि imf जो लोन देता है मॉनेटरी पॉलिसी को स्टेबलाइज करने के लिए, सेंट्रल बैंक की जो कंडीशन है उसको सुधारने के लिए, इन लोन की ज़रूरत आप लोग सोचो तो किसको पड़ेगी, उन कंट्रीज़ को पड़ेगी जहां पर जो सिचुएशन है वो अच्छी नहीं है। पुअर कंट्रीज़ हो गई या फिर मिडिल इनकम कंट्रीज़ हो गई जिनकी हाल में हालत जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, उन कंट्रीज़ को इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो imf ने उन्हीं कंट्रीज़ को ये लोन दिया है और उन्हीं कंट्रीज़ के ऊपर जो food security का खतरा है वो सबसे ज़्यादा मंडरा रहा है गवर्नमेंट के इस डिसीजन के बाद या फिर Ukraine वॉर के चलते जो हुआ है उसके बाद। इसीलिए imf को भी ये जो लोन उसने दिया है उसके इंस्टॉलमेंट, उसका रीपे आप लोग कह लो, मिलने में दिक्कत होगी या मिलने में दिक्कत हो सकती है, और इसीलिए आप लोग कह सकते हो imf यहाँ पर इस तरीके की बातें कर रहा है। तो ये था पूरा video guys. I hope video आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.